Hello friends, welcome to Mantra. इस tutorial में आप जानेंगे कि कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग करके टाइमलाइन विंडो पे किस प्रकार क्लिप को मूवमेंट देते हैं। क्लिप को मूव करने के लिए आप टाइम कोड के साथ साथ आप कीबोर्ड शॉर्टकट में arrow keys का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन इसमें भी वही थ्योरी यूज होती है कि आपके मेन स्टोरी लाइन पे क्लिप्स को मूव कराना बहुत मुश्किल है। यदि आप कनेक्टिंग क्लिप को मूव कराना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर कई सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। उनको मूव कराने के लिए आप सेलेक्ट करें, एक क्लिप सेलेक्ट करें या एक से ज़्यादा सेलेक्ट करें, उनको ड्रैग करके आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एक फ्रेम लेफ्ट की ओर मूव कराने के लिए आप कामा कीबोर्ड शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे। यदि एक बार कामा की प्रेस करेंगे तो ये एक फ्रेम लेफ्ट की ओर मूव करेगा। यदि इसी तरह डॉट बटन का, या जिसे हम पीरियड बटन बोलते हैं, पीरियड बटन का प्रयोग करेंगे तो एक बार में ये क्लिप, सेलेक्टेड क्लिप एक फ्रेम राइट की ओर मूव करेंगी। और इसके अतिरिक्त यदि आप ये चाहते हैं कि ये क्लिप 10 फ्रेम, 10 फ्रेम राइट की ओर या लेफ्ट की ओर मूव करें तो आप इस कॉमा के साथ में शिफ्ट बटन को प्रेस करेंगे तो ये 10 फ्रेम लेफ्ट की ओर मूव करेगा। इसी प्रकार शिफ्ट के साथ में पीरियड बटन को प्रेस करने पर ये 10 फ्रेम राइट की ओर मूव करेगा। इस प्रकार आप टाइमलाइन पे क्लिप को मूव करा सकते हैं। Thank you for watching.